नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा किलाज 9 बीहाइव की पोईट्री दडक एंड दि कंगारो तो आएए शुरू करते हैं कलयो है जा कि से रहते हैं कर दोस्तों पनलुछं ञें रहने लार में गषी कार ऩा अज करते हैं सभी दुट्र कार्ण के श बशोठों कवे खाते हैं सब्सक्तों आपको प्सक्तों कि तरकिश में कि आएए मैं कुट मैं ऐड Dust Sciences बतक ने कंगारू से कहा, महराज आप पानी और खेतों में ऐसे कूटते हो जैसे आप कभी नहीं रुकोगे, इस गंदे तालाब में मेरा पूरत जीवन है, लेकिन मेरी इस दुनिया को देखने की बहुत इच्छा होती है, काश मैं आपकी तरह कूट सकती, डक ने कंगारू से कहा, कॉस्टन्स, हाओ दस दख भी इस दे कर बात करें, इसको बहुत इजदत दे कर बात करें, सेकंड, इसकी इच्छा थी, वो भी कंगारू की तरह कूद सके, प्लीज मुझे अपने पीट पर बैठा लीजे, बत तक ने कंगारू से कहा, मैं चपचा बैठूंगे और कुछ नहीं बोलूंगे, लेकिन सिर्फ क्वेक करोगे, हम डी और जैली बोली के पास जमीन और समुन्दर के थू जाएंगे, किरपे मुझे गुमाईए, प्लीज, बत तक ने कंगारू से कहा, वो लोग डी और जैली बोली के पास जा रहे थे, उसके पीड पे बैठने के लिए राइड के लिए रिक्वेस्ट करी, what shall the duck to do the whole day the duck would quack the whole day वो सारा दिन quack quack करेगी said the kangaroo to the duck this requires some little reflection perhaps on the whole it might bring me luck and there seems but one objection which is if you let me speak so bold your feet are unpleasantly wet and cold and would probably give me through my teeth said the kangaroos kangaroo ने duck से कहा इसमें मुझे थोड़ी से सोचने की जरूत है कि शायद इसमें मेरी किसमत खुल जाए लेकिन इसमें मुझे एक दिक्कत है अगर आप मुझे ऐसे बोलने देंगे कि आपके पैरन बहुत ठंडे और गीले हैं और शायद इसमें मुझे ठंड लग जाएगी कंगारू ने कहा कोश्चंस कंगारू को क्या दिक्कत थी उसमें कहा कि उसके पाहूं डग के पाहूं गीले और ठंडे हैं जिसे वो बिमार हो सकता है उसको ठंड लग सकती है जो मेरे पैरों पर बिलकुल फिट आएंगे और ठंड को दूर रखने के लिए मैंने एक कपड़ा भी खरीदा है और हर रोद में एक सिगार प्यूंगे ये सब मैं इसलिए करूंगे क्यों मैं मेरे कंगारू से बहुत प्यार करती हूँ डग ने क्या सोचा और यहां पर डेट क्या है डग चटानों पर बैटे दिया और उसने सोचा डेट के अरमे और डेट यहां पर है रिक्वेस्ट करना राइड के लिए कि उसने तरीका डून लिया था जो दिक्कत थी वो सॉल्व करने का सेकंड वाट फोर दिट शी बाइड क्लोक और अधर थिंग्स शी बूट अल दिस फोर दी लव ऑफ कंगारू उसने ये कपडे क्लोक और बाकी जे क्यों खरी जे क्यों वो कंगारू से बहुत प्यार करती थी इसलिए खरी जे कंगारू ने डख से खा चांद की पिली रोशनी में मैं तुम्हें सवारी कराने के लिए के लिए तयार हूँ लेकिन डियर डख मेरे बैलेंस बनाने के लिए तुम्हें मेरी टेल के एंड में बिलकुल शांती से बैटना होगा इस तरह उच्छल कूत करते हुए वो निकल गए और उन्होंने सारी दुनिया के तीन बार चकल लगाए और सिवाए उनके मतलब डख और कंगारू के कौन इतना खुश हो सकता था कंगारू ने उसे कहा डख को कि आप तुम शांती से मेरी टेल के एंड में बैट जाओ ताकि मैं तुम बैलेंस अच्छी तरह कर सको और सकता तुम बैलेंस